दोस्तों कई बार होता है कि हम नया फोन खरी लेते हैं और पुराने फोनों को भूल जाते हैं उनको या तलमारी में रख देते हैं या फिर हम उनको ड्राज में डाल देते हैं कि इसको देखी जाएगी बाद में कभी यूज करेंगे और फिर मजबूरी में जब हम इस फोन को बहुत पुरानी है, कवर भी उत्रा हुआ है, वैसे फूली तो नहीं है, तो आपको आज एक ट्रिक बताता हूँ, देखिए अगर आपने सई सलामत फोन, आपको याद है कि आपने सई सलामत फोन अलमारी में रखा था, वो ओन नी हो रहा है, तो आपको उसे कैसे ओन करना है, किसी भी दुकान पर मज जाना, वरना दुकान वाले को अपोर्चनेटी पूरी मिल जाएगी, कि वो आपसे तीन सो मागे चाए पान सो मागे, सीधा यही बोल देते हैं, आजकल दुकान वाले कि भाई, पावर आइसी खराब है, डिस्पले खराब है, अब खराब तो इसमे मेरे इसाब से कुछ नहीं, अगर कस्टूमर ने मुझे जैनुवन बात बताई है, कि बस सिर्फ चलता हुआ कंडिशन में रखा था, उसने दूसरा फोन खरीदने के बाद इसे यूज नहीं किया, अब ये तकरीबन डेट साल बाद इस बंदे ने ये फोन उठाया है, और इसने चार्जिंग पे भी लगा कर रख दिया है, मैं भी इसमें देखो, चार्जर लगा कर देखता हूँ, वैसे कस्टूमर ने बता दिया है, कि पहले मैं चार्जिंग जैक फिजिकली चेक कर लेता हूँ, इसका, ठीक है, पानी वानी तो खर्व नहीं गया है, इसमें, इ या मैंने खूब लगा लिया चार्जिंग प्रेस को कई कई घंटे लगा लिया अगर उससे काम बना नहीं यह अभी तक तो नहीं हुआ है अब मैं आपको बताता हूं देखिए आपने भी एक चीज सुनी होगी के बैटरी बूस्टिंग किसे बोलते हैं बैटरी को बूस्ट क नहीं तो इसकी बैटरी ओती नश्य देर यह अंदर यह होता है तो आपको देखिए इस फोन पर जटका कैसे उगी नहीं है तो आप तो दुकान पर जाके कराना पड़ेगा अब दुकान लबाई सबाब से फिर वही मांगेगा तो आज आपको जटका मानने का तरीका बताता हूं बैटरी पे ठीक है आपको बैटरी ऐसे बाहर निकाल लेनी है और चारजर लगा रहने देना है ठीक है और आपको एक चीज़ बताता हूं अगर आपने चालू कंडिशन में रखा होगा तो यह कंफर्म ओन हो जाएगा यह बैटरी मैंने जीप पर लगा के देखी पूरी डाउन है पूरी डेट हो चुकी बैटरी कोई इसमें करंट नेजर नहीं आ रहा है अब देगे जटका कैसे मारना है चारजर लगा लेना है आपको बिजली में चारजर लगा लो उस बहले ही इसमें चार वोल्ट का जटका लग रहा है मगर वो थोड़ा टाइम लगा देगा पांच मिनट या दस मिनट मगर यह ओन हो जाएगा ठीक है यह मैं आपके सामने आज करके दिखा रहा हूं अगर यह ओन हो गया तो वीडियो डालूँगा नहीं तो वीडियो जाते हैं माइनस वाले में माइनस तो इससे 14 वोल्ट का जटका लगता है तो बैटरी जाग जाती है उसके एंपियर उठ जाते हैं यह मैं देश सी अंदाज में जटका मार रहा हूं देशी तरीके से ना थोड़ा सा टैम लगा देगी दोस्तों पेशन्स रखना दस मिनट लेके बैट जाओ यार दस मिनट आप क्या काम कर रहे हो दस मिनट फिरी हो जाओ इस काम के लिए अगर सेट ओन करना है तो दुकान वाला भी ऐसे करेंगा वह तो जटका मारेगा उसके बाद आपको बताएगा नहीं कि फोन में सिर्फ बैटरी डाउन हो गई थी बैटरी डैड हो गई थी वह नहीं बताने वाला वह आपको सिधा यह बोलेगा भाई फोन की पावर आईसी खराब है या फोन में कोई भा गे दिखा वहाँ गा इसको पंबस इसको एसे करते रहना है करते रहना है करते रहना है करते रहो इसको पंच चैब को अगर जान होगी नहीं दो ओby लोग गया वाहegenकर वॉग वाई ताली हजा थो सारे वंदहि MON दाए अब यह जीलो से सुरू ओचुका है चार्जिंग लेना सैमसंग के फोन तो अक्सार हो जाते बैटरी हो जाएगा तो आप इसको अरम से आदा एक गंटा इस इसी तरीके से चार्ज होने तो सली में सबर रखें पेशन्स रखें बैटरी बिल्कुल काम में आएगी बिल्कुल काम होगा आपका अब इसको नहीं यह दो चार परसेंट हो जाएंगे ना उसके बाद इसको ओन करेंगा ना और अब चाहे आपके पास नोकिया का फोन हो या फिर कोई भी चाइनीज फोन हो उनको इसी तरीके से ओन कर ले ना यह चोटी सी चीज मेरे को बताने थी क्योंकि इसी चोटी चीज के ना आप से 300-500 रोपे ले ले लेता बंदा आपको बेकु बनाकर क्यार यह खराब है यह खराब है खराब कुछ होता नहीं है ना अब इस तो चारजर लगा रहना चाहिए इसमें चारजर लगा के रखना उसके बाद इसको मैंने आपको ओन करके दिखा दिया मगर आप आदे घंटे बाद ओन करना मैंने अभी ओन कर दिया भाई क्योंकि मेरे पास तो रखा मैं तो दुबारा जटका भी मार दूँ अगर मुझे दिक्कत आई तो आप क्या करोगे अब यह इसे मैं छेड़ूंगा नहीं कुछ ज्यादा चलाऊंगा नहीं सिर्फ आदा गंटा इसको चार्ज होने दूआ यह बिंदास वर्क करता रहेगा यह चोटी सी जानकारी आपको अगर काम की लगी हो हेल्फुल लगी हो तो आप च